नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका Study Lovers Family में। और जैसे कि हमने कहा था कि पिछले वीडियो में हमने इंडियन geography के इंपॉर्टेंट एमसीक्यू डिस्कस किए थे और इस वीडियो में वर्ल्ड geography के जो ukpsc की आने वाली भर्ती परीक्षाओं के लिए फॉरेस्ट गार्ड, खासकर फॉरेस्ट गार्ड और कनिष्ठ सहायक के लिए प्रीवियस ईयर की भर्ती परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न और साथ साथ जो संभावित प्रश्न हैं जो आने वाली भर्ती परीक्षाओं में आएंगे, ऐसे प्रश्नों को हम डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए बने रहिए वीडियो में। बढ़ते हैं, पहला प्रश्न देखते हैं आज का। पृथ्वी की भूमध्य रेखीय परिधि है लगभग, तो पृथ्वी की जो भूमध्य रेखीय परिधि है, ऑप्शन देख सकते हैं, इनमें से सही आंसर जो है ऑप्शन नंबर बी, चालीस हज़ार किलोमीटर जो है पृथ्वी की भूमध्य रेखीय परिधि है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी एक समय की प्राकृतिक इकाई नहीं है? इनमें से समय की प्राकृतिक इकाई कौन सी नहीं है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मानक समय। मानक समय जो कि हमने जो ग्रीनविच लाइन के हिसाब से रखा है वो मानक समय है, प्राकृतिक नहीं है। अगला प्रश्न, नासा का अंतरिक्ष यान कैसिनी किस ग्रह के मिशन पर है? तो कैसिनी जो है, कैसिनी जो है शनि के मिशन पर है। तो शनि का अध्ययन करने के लिए नासा ने कैसिनी को भेजा। अगला प्रश्न देखते हैं, पृथ्वी द्वारा अपनी कक्षा में सूर्य का एक पूरा चक्कर लगाने का समय है। पृथ्वी जो है अपनी कक्षा में सूर्य का एक पूरा चक्कर लगाने में कितना समय लेती है? ऑप्शन देख सकते हैं। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है three sixty five days five hour forty eight minutes and forty second forty six second. अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारे पास है, ग्रीनविच मानक समय और भारतीय समय में कितना अंतर होता है? तो ग्रीनविच मानक समय और भारतीय समय में जो अंतर होता है वो होता है साढ़े पाँच घंटे का और प्लस में, यानी भारतीय समय जो है ग्रीनविच टाइम से साढ़े पाँच घंटे आगे रहता है। अगला प्रश्न, पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है, इसकी खोज की थी। तो पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है, इसकी खोज जो है ऑप्शन नंबर ए कॉपरनिकस ने की थी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे भूगोल का जनक कहा जाता है? भूगोल का जनक है क्वेश्चन, तो भूगोल का जनक इनमें से किसे कहा जाता है? तो इनमें से जो सही आंसर है वो है एराटोस्थनीज को भूगोल का जनक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, चंद्रमा पर वायुमंडल उपस्थित नहीं है, इसका कारण यह है कि चंद्रमा पर जो है वायुमंडल उपस्थित नहीं है, इसका इनमें से कौन सा कारण है? या गुरुत्वाकर्षण बल नहीं होता है, गुरुत्वाकर्षण बल अपेक्षाकृत कम है, गुरुत्वाकर्षण बल बहुत अधिक होता है, या चंद्रमा पर विभिन्न गैसों के अणु परस्पर विकर्षण करते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है यहाँ पर गुरुत्वाकर्षण बल जो है अपेक्षाकृत कम होता है। अगला प्रश्न, सौर मंडल में पृथ्वी की क्या हैसियत है? यानी सौर मंडल में पृथ्वी क्या है? तो पृथ्वी एक ग्रह है। अगला प्रश्न, सूर्य में ऊर्जा उत्पादन की प्रक्रिया में होता है, सूर्य में ऊर्जा उत्पादन की प्रक्रिया में क्या होता है? तो ऑप्शन देख सकते हैं, इनमें से जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, हाइड्रोजन का जो है हीलियम में परिवर्तन हो जाता है, हाइड्रोजन का हीलियम में परिवर्तन हो जाता है।
इसमें ऊर्जा उत्पादन की प्रक्रिया में। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक उपग्रह नहीं है? इनमें से उपग्रह कौन नहीं है? तो हमें पता है पृथ्वी क्या है, ग्रह है, बाकी सब उपग्रह हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसका अक्षांश 66.5 डिग्री उत्तर है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, ये है आर्कटिक वृत्त। और अगर 66.5 डिग्री साउथ की बात करें तो उसका नाम है अंटार्कटिक वृत्त, 66.5 डिग्री साउथ। और कर्क रेखा, मकर रेखा तो पता है 23 एंड हाफ, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साउथ। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस दिन सूर्य और पृथ्वी के बीच सबसे कम दूरी होती है? तो सूर्य और पृथ्वी के बीच सबसे कम दूरी जो है वो होती है 3 जनवरी को। अगला प्रश्न, पृथ्वी का व्यास है, तो पृथ्वी का व्यास इन ऑप्शन में से पृथ्वी का व्यास जो है लगभग 12,000 किलोमीटर, और इसमें भी कभी पूछा जाता है तो ये ध्यान रखना है कि 12,756 किलोमीटर तो पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास है, ध्रुवीय व्यास थोड़ा सा ज़्यादा होगा, सॉरी बारह हज़ार सात सौ छप्पन जो है वो विषुवतीय व्यास होगा, बारह हज़ार सात सौ छप्पन विषुवतीय व्यास जो जो कि ज़्यादा होगा क्योंकि ध्रुवों पर पृथ्वी चपटी है तो ध्रुवीय व्यास कम होगा, तो बारह हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर जो है ये ध्रुवों पर, ये ध्रुवीय व्यास है, तो ये ध्यान रख सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है, इनमें से कौन पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है पृथ्वी का प्रा-, प्राकृतिक उपग्रह चंद्रमा हो गया। अगला प्रश्न, सर्वाधिक उपग्रह वाला ग्रह कौन सा है? तो इनमें से सर्वाधिक उपग्रह जो हैं बृहस्पति के हैं। महाविस्फोट सिद्धांत संबंधित है, महाविस्फोट यानी बिग बैंग थ्योरी, तो बिग बैंग थ्योरी किससे संबंधित है? ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित है, और इसको थ्योरी जो है जॉर्ज लेमेंतेर ने दी थी, जॉर्ज लेमेंतेर ने, इनका नाम ध्यान रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सी प्राचीन, कौन सा प्राचीन बलित पर्वत नहीं है? बलित पर्वत पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा प्राचीन बलित पर्वत नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, एंडीज पर्वत जो है, एंडीज पर्वत एक वलित पर्वत है लेकिन प्राचीन वलित पर्वत नहीं है, बाकी ये तीनों ये प्राचीन वलित पर्वत हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक मूल स्थल रूप है? इनमें से कौन सा एक मूल स्थल रूप है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, ज्वालामुखी शंकु जो है मूल स्थल रूप होता है और ये एक तरह से परिवर्तित होकर बनते हैं। अगला प्रश्न, लावा के ठोस होने के फलस्वरूप पृथ्वी के अंदर निर्मित चट्टानों को कहते हैं। तो लावा जब ठोस होता है तो पृथ्वी के अंदर जो निर्मित चट्टानें बनती हैं उनको प्लूटोनिक चट्टानें कहते हैं। अगला प्रश्न, पृथ्वी के अंदर पिघले पदार्थ को कहते हैं। तो पृथ्वी के अंदर जो पिघला पदार्थ है वो लावा कहलाता है। अगला प्रश्न, संगमरमर है, संगमरमर क्या है? तो एक तरह से जैसे हम चट्टानें पढ़ते हैं रूपांतरित चट्टान, तो रूपांतरित चट्टान का ही एक प्रकार है एक तरह से संगमरमर। तो संगमरमर जो है वो किसका रूपांतरण है ये पूछा जा रहा है। तो पुनर्विकृत एक तरह से चूना पत्थर, यानी चूना पत्थर जो है रूपांतरित होकर संगमरमर बनाता है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा रूपांतरित चट्टानों का उदाहरण नहीं है? इनमें से कौन सा रूपांतरित चट्टानों का उदाहरण नहीं है? तो मैंने बताया संगमरमर है, क्वार्ट्जाइट भी है, स्लेट भी है, तो ग्रेनाइट इनमें से नहीं है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित देशों में किसे हजार झीलों का देश कहा जाता है? हजार झीलों का देश कौन है जिसको हजार झीलों का देश कहते हैं? तो हजार झीलों का देश जो है, हजार झीलों का देश फिनलैंड को कहा जाता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से ज्वालामुखी सतही प्लेट के मध्य घटित होते हैं? तो इनमें से कौन से ज्वालामुखी जो हैं वो सतही प्लेट के मध्य घटित होते हैं? तो सही आंसर है option number B, Mount Saint Helens जो है ये सतही प्लेट के मध्य घटित होते हैं। अगला प्रश्न, पर्वतों का पालना निम्न में से संबंधित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पर्वतों का पालना जो है यह संबंधित होता है एक तरह से भूसन्नति से, भूसन्नति से संबंधित है। और अगर पूछा जाए भूसन्नति का जो सिद्धांत है, एक तरह से पर्वत निर्माण का ये सिद्धांत है कि किस कैसे पर्वतों की उत्पत्ति हुई है। तो भूसन्नति का जो सिद्धांत है वो कोबर ने दिया था, कोबर ने दिया था भूसन्नति का सिद्धांत। और भूसन्नति का संबंध जो है पर्वतों के निर्माण से है, पर्वतों की उत्पत्ति से है, इसलिए इसको पर्वतों का पालना भी कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला है? तो विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला जो है एंडीज पर्वतमाला है। अगला प्रश्न, अर्जेंटीना के घास के मैदानों को कहते हैं। अर्जेंटीना के जो घास के मैदान हैं उन्हें पंपास कहा जाता है। अगला प्रश्न, महाद्वीपीय विस्ता-, विस्थापन सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो महाद्वीपीय विस्थापन का जो सिद्धांत है कि महाद्वीप पहले एक ही, एक ही, एक तरह से कंबाइंड थे और बाद में उनमें विस्थापन होता गया, तो ये सिद्धांत जो है, ये सिद्धांत जो है अल्फ्रेड वैगनर का है। अगला प्रश्न, पृथ्वी के अंतरतम परत के निर्माण में किन तत्वों की प्रधानता होती है? तो पृथ्वी के जो अंतरतम तत्व हैं, अंतरतम परत है उसके निर्माण में, वो उसके निर्माण में एक तरह से जो सही आंसर है निकेल और फेरी-, फेरियम। तो जैसे कि हमें पता है कि पृथ्वी जो है, पृथ्वी के तीन परतें क्रस्ट, मेंटल और कोर, क्रस्ट, मेंटल और कोर होते हैं। और इनमें क्रस्ट को सियाल कहते हैं, सियाल यानी ये सिलिका और एल्युमिनियम से मिली है, एल्युमिनियम से मिलकर बनी है। और मेंटल को सीमा कहते हैं, तो ये सिलिकॉन और मैग्नीशियम से मिलकर बनती है। और कोर जो होता है उसको नीफे कहते हैं, ऐसे ध्यान रख सकते हैं, नीफे तो निकेल और फेरस से बने, फेरियम है ना, फेरियम या फेरस, तो निकेल और आयरन एक तरह से हम ध्यान रख सकते हैं। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे अग्निवृत्त कहते हैं? अग्निवृत्त का मतलब रिंग ऑफ फायर, तो रिंग ऑफ फायर किसे कहते हैं? तो रिंग ऑफ फायर जो है वो प्रशांत महासागरीय पेटी। और रिंग ऑफ फायर इसलिए कि यहाँ का जो क्षेत्र है वो काफ़ी एक तरह से ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर भूकंप आने की संभावनाएं सबसे ज़्यादा रहती हैं। अगला प्रश्न है, निम्नांकित द्वीपों में से कौन सा भारत का भाग है? इन द्वीपों में से तो मिनिकॉय द्वीप जो है भारत का भाग है। अगला प्रश्न है, रब अल खाली गर्म रेगिस्तान स्थित है, तो रब अल खाली जो है सऊदी अरब का रेगिस्तान है। अगला प्रश्न, कौन सी भूतापीय लहर अधिक दूरी तय करती है? कौन सी भूतापीय लहर है जो अधिक दूरी तय करती है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, एल लहर जो है सबसे अधिक दूरी तय करती है।
देखिए दरअसल क्या होता है कि तीन तरह की लहरें हैं, पी पी लहरें होती हैं, एल लहरें होती हैं और एस लहरें होती हैं, यानी प्राइमरी, सेकेंडरी और एल वेव, इनको लव वेव भी कहते हैं। तो प्राइमरी वेव जो होती हैं, थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं, क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। प्राइमरी वेव की जो है गति सबसे तेज़ होती है, गति सबसे तेज़ होती है, लेकिन एक तरह से तीव्रता जो होती है वो कम होती है, तीव्रता कम होती है। दूसरा एस वेव जो है, एस वेव की गति जो है, गति पी से कम होती है, गति इनकी पी से कम। और तीव्रता की अगर बात करें, तीव्रता जो है वो पी से अधिक होती है, पी से तो अधिक होती है लेकिन एल से कम होती है, एल से कम, ठीक। और तीसरा जो है, जो एल वेव है हमारी, यही सबसे ज़्यादा विनाशकारी होती है, इनकी गति तो सबसे कम होती है, गति कम है, और तीव्रता जो है सबसे ज़्यादा है, तीव्रता इनकी सबसे ज़्यादा है। तो वही है कि लहर अधिक दूरी तय करती है तथा प्रचंड और विनाशकारी है। तो सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एल लहर या एल वेव। अगला प्रश्न देखते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। देख सकते हैं यहाँ पर कॉसिस्को, मैकिनले, अल्ब्रूस, किलिमंजारो। तो जैसे कि कॉसिस्को पता है ऑस्ट्रेलिया में है, यानी फर्स्ट का हो गया थर्ड, थर्ड हो गया। और मैकिनले, माउंट मैकिनले जो है वो नॉर्थ अमेरिका की है, यानी फोर्थ हो गया। और फोर्थ के बाद मैकिनले के बाद जो है एल्ब्रूस, माउंट एल्ब्रूस, एल्ब्रूस जो है पता है यूरोप की कम, यूरोप की, यूरोप की चोटी है, सबसे ऊंची चोटी। तो थर्ड, फोर्थ, फर्स्ट और लास्ट में क्या बचा, सेकंड। तो third, fourth, first, second, option number B इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है, सबसे ज़्यादा तटीय अपरदन किससे होता है? लहरों से होता है, ज्वार भाटा से होता है, सुनामी लहरों से? तो लहरों से, समुद्री लहरों से सबसे ज़्यादा तटीय अपरदन होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न महासागरीय धाराओं में से कौन सी प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, कनारी जो जलधारा है वो प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है। ये कनारी जो है ये अंध महासागर से संबंधित है, ध्यान रख सकते हैं, अंध महासागर की जलधारा है और ठंडी जलधारा है कनारी। अगला प्रश्न, सत्तर प्रतिशत से अधिक दुनिया का स्वच्छ पानी निहित है, तो सभी को पता है ग्लेशियरों, ग्लेशियरों और ध्रुवीय बर्फ टोपियों में। अगला प्रश्न, निम्नलिखित महासागरों में कौन सबसे गहरा है? तो सबसे गहरा महासागर जो है वो है प्रशांत महासागर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन उष्णकटिबंधीय धारा नहीं है? इन धाराओं में बताना है कि कौन सी धारा जो है उष्णकटिबंधीय धारा नहीं है, तो इसमें से सही आंसर हो जाएगा पश्चिमी ऑस्ट्रेलियाई धारा। अगला प्रश्न, महासागरीय नितल का सबसे विस्तृत भाग कौन सा है? तो महासागरीय नितल का सबसे विस्तृत भाग जो है गहरे सागरीय मैदान होते हैं। अगला प्रश्न, ग्रेनाडा अवस्थित है, ग्रेनाडा कहाँ अवस्थित है? ग्रेनाडा एक कंट्री है जो कैरेबियन रीजन में पड़ती है, तो आंसर हो जाएगा कैरेबियन सागर। नेक्स्ट है, स्वेज नहर के दोनों सिरों पर स्थित पतन युग्म है, तो स्वेज नहर के जो दोनों सिरे हैं उन पर जो पतन युग्म स्थित हैं वो है सही आंसर हो जाएगा पोर्ट सईद तथा तैफिक। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक शीत जलधारा है? तो इनमें से शीत जलधारा कौन सी है? तो शीत जलधारा जो है वो है बेंगुएला जलधारा। अगला प्रश्न, डॉगर बैंक जो एक महत्वपूर्ण मत्स्य क्षेत्र जाना जाता है किस सागर में स्थित है? तो डॉगर बैंक जो है ये स्थित है उत्तर सागर में, नॉर्थ सी में स्थित है डॉगर बैंक, महत्वपूर्ण मत्स्य क्षेत्र जाना जाता है। सुनामी है, सुनामी इनमें से क्या है? हरिकेन से संबंधित ज्वार, प्रकृति से अत्यधिक ऐतिकारक ट्रॉपिकल साइक्लोन्स, समुद्री लहरों का भूकंप के द्वारा आना। तो हमने देखा था इस तरह का क्वेश्चन, सही आंसर है समुद्री लहरों का भूकंप के द्वारा आना। लवणता की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है, तो लवणता की सर्वाधिक मात्रा जो है इनमें से डेड सी में, मृत सागर में पाई जाती है। अगला प्रश्न है, अगुलहास धारा चलती है, तो अगुलहास जो धारा है वो चलती है हिंद महासागर में। अगला प्रश्न, कौन सी गैस पृथ्वी के वायुमंडल में सर्वोच्च सांद्रता में मौजूद है? पृथ्वी के वायुमंडल में सर्वोच्च सांद्रता पे मौजूद है कौन सी गैस? तो सही आंसर इसका है नाइट्रोजन है। अगला प्रश्न, वायुमंडलीय दाब मापा जाता है, तो वायुमंडलीय दाब बैरोमीटर से मापते हैं। वायुमंडल की उस परत का नाम बताइए जिसकी निम्न विशेषताएं हैं। यह परत 440 किलोमीटर तक फैली है, पहली बात। दूसरा है, इस परत में तापक्रम नाटकीय रूप से 1480 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ जाता है। अगला अगला है, इस परत में गैस कणिकाओं के सूर्य की किरणों तथा पराबैंगनी विकिरण की अवशोषित करने के कारण ऐसा होता है, यानी पराबैंगनी विकिरणों को अवशोषित करती है इसलिए ताप बढ़ जाता है। यह उल्कापात एवं उपग्रहों से पृथ्वी को संरक्षित करता है क्योंकि इसका उच्च ताप पृथ्वी की ओर आने वाले लगभग संपूर्ण मलबे को जला देता है। तो जैसे उल्कापिंड आते हैं उनको वहीं पे जला देता है अपने टेम्परेचर के कारण। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है यह है थर्मोस्फीयर। अगला प्रश्न, निम्न में से किस क्षेत्र में अधिकतम सूर्यताप की मात्रा प्राप्त होती है? तो अधिकतम सूर्यताप की मात्रा जो प्राप्त होती है वो होती है उष्णकटिबंधीय प्रदेश में। अगला प्रश्न, निम्न समताप मंडल के जेट एयरक्राफ्ट आसानी एवं सामान्य रूप से उड़ते हैं, इसके लिए उपयुक्त स्पष्टीकरण क्या हो सकते हैं? देखिए, निम्न समताप मंडल में बादल अथवा जलवाष्प नहीं होते हैं और निम्न समताप मंडल में ऊर्ध्वगत पतन नहीं होता है। तो सही आंसर जो इसका है वो है एक और दो, दोनों ही एक तरह से उपयुक्त स्पष्टीकरण है इसके। अगला प्रश्न, उत्तरी गोलार्ध की व्यापारिक हवाएं, यहाँ पर व्यापारिक हवाएं, उत्तरी गोलार्ध की व्यापारिक हवाएं कैसी होती हैं? विशिष्टता सूचक रूप से प्रचंड होती हैं, हमेशा ही भूमध्य रेखा से दूर बहती हैं या बहुत ही नियमित पवन है, भूमि पर जल की तुलना में अधिक सुनिश्चित होती है। तो सही आंसर जो इस क्वेश्चन का है वो है बहुत ही नियमित पवन है उत्तरी गोलार्ध की व्यापारिक पवनें।
प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, सूर्य का सबसे गर्म क्षेत्र कौन सा है? इनमें से सूर्य का सबसे गर्म क्षेत्र जो है वो है कोरोना। अगला प्रश्न देखते हैं, मौसम की दशाएं वायुमंडल को किस परत में बदलती हैं? तो मौसम की दशाएं वायुमंडल को क्षोभ मंडल में बदलती हैं। अगला प्रश्न, वायुमंडल में किस सतह में तापमान स्थिर रहता है? तो इनमें से कौन सी सतह पर तापमान स्थिर रहता है? तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, समताप मंडल में समताप समान ताप ताप स्थिर रहता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित इनमें से कौन सा नहीं है? तो इनमें से जो सही सुमेलित नहीं है वो है, सही आंसर है इसका बोरा साइबेरिया। अगला प्रश्न, वायु में ऑक्सीजन का प्रतिशत है, तो सभी को पता है वायु में ऑक्सीजन का प्रतिशत जो है 21% हो गया। अगला प्रश्न, मावट जिससे होती है वह है, मावट जो है किससे होती है? मावट क्या है? मावट एक वर्षा का प्रकार है, वर्षा है मावट, तो मावट वर्षा जो है किससे होती है? पश्चिमी विक्षोभ से होती है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, दुनिया में सर्वाधिक आणविक खनिज उत्पाद देश निम्न में से कौन सा है? आणविक खनिज उत्पादक देश जो है कौन सा है इनमें से? तो पहले का जो आणविक खनिज उत्पादक जो देश है वो है कनाडा। अगला प्रश्न है, किस नगर को निषिद्ध नगर कहा जाता है? निषिद्ध नगर की संज्ञा किस नगर को दी गई है? तो सही उत्तर है लहासा, ये जो है तिब्बत में पड़ता है। लहासा कहाँ? तिब्बत में। अगला प्रश्न, कोयला एक उदाहरण है, इनमें से कोयला किसका उदाहरण है? तो कोयला जो है, कोयला उदाहरण है परतदार चट्टानों का। अगला प्रश्न, झूम खेती को क्या कहते हैं? झूम खेती को स्थानांतरित खेती भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में से कौन पशुचारण के लिए विश्व प्रसिद्ध है? तो पशुचारण के लिए अर्जेंटीना। हमने अर्जेंटीना के घास के मैदान को क्या नाम था बताइए जरा कमेंट बॉक्स में, ध्यान है या भूल गए आप लोग। अगला प्रश्न, निम्नलिखित देशों में से किसके पास विश्व का सर्वाधिक बॉक्साइट का संचित भंडार है? सर्वाधिक बॉक्साइट का संचित भंडार जो है वो है ऑस्ट्रेलिया के पास। अगला प्रश्न, सीसा एवं जस्ते की प्रसिद्ध ब्रोकन हिल स्थित है। तो ब्रोकन हिल जो है, ब्रोकन हिल हमारा ऑस्ट्रेलिया में है, दक्षिण ऑस्ट्रेलिया में। अगला प्रश्न, बांग्लादेश में स्थानांतरण खेती को कहते हैं। तो बांग्लादेश या नॉर्थ ईस्ट इंडिया में भी इसको झूम खेती कहते हैं। अगला प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका में सोने की खदानें निम्नलिखित में से किसके समीप पाई जाती हैं? तो सोने की खदानें जोहान्सबर्ग के समीप पाई जाती हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में कौन संसार का सबसे अधिक कोयला का उत्पादक है? तो कोयला उत्पादक में जो है चाइना फर्स्ट है। अगला प्रश्न, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है और नीचे कूट भी दिए गए हैं। तो देख सकते हैं पहले यूरेनियम कोयला खनिज दिए गए हैं एक तरफ और एक तरफ सर्वोच्च उत्पादकता वाले देश दिए गए हैं। तो देखना है यहाँ पे, जैसे कोयला हमने अभी देखा था, कोयला का चाइना सबसे बड़ा उत्पादक है और इसके अलावा यूरेनियम का कनाडा हमने देखा था और कोयला का चाइना हो गया और खनिज तेल का जो है ये सऊदी अरब है और प्राकृतिक गैस का यूएसए है। तो यानी ये हो गया यूरेनियम चार एक दो और तीन, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पदों में से किसका संबंध मधुमक्खी पालन से है? तो मधुमक्खी पालन जो है, मधुमक्खी पालन को हम कहते हैं एपीकल्चर। पिसीकल्चर जो है ये मत्स्य पालन को हो गया, मछली पालन। टिश्यू कल्चर जो है ऊतक संवर्धन से संबंधित होता है, ऊतक संवर्धन। और सेरीकल्चर हो गया एक तरह से रेशम कीट पालन।
तो रेशम कीट पालन को सेरिकल्चर, पिसिकल्चर मछली पालन को, एपीकल्चर हो गया हमारा मधुमक्खी पालन और टिश्यू कल्चर हो गया ऊतक संवर्धन से। अगला प्रश्न है, मैसाबी श्रेणी निम्न में से किस खनिज से संबंधित है? तो मैसाबी श्रेणी जो है वो लौह अयस्क से संबंधित है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कोयला सर्वश्रेष्ठ प्रकार का होता है? तो सर्वश्रेष्ठ प्रकार का कोयला जो है एंथ्रासाइट होता है। निम्न में से किसके पास विश्व का सर्वाधिक यूरेनियम भंडार है? तो यूरेनियम भंडार जैसे कि हमने अभी देखा था, यूरेनियम भंडार किसके पास है? तो भंडार जो है ऑस्ट्रेलिया के पास है। अगला प्रश्न, फ्रांस का लॉरेन प्रदेश प्रसिद्ध है। तो फ्रांस का जो लॉरेन प्रसिद्ध है वो लौह और इस्पात उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा पोताश्रय है या हार्बर है? तो ये है रॉटरडम, जो कि यूरोप का है एक तरह से। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारे पास है, येलो स्टोन नेशनल पार्क स्थित है। तो येलो स्टोन नेशनल पार्क जो है यूएसए में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है, निम्न में से अलास्का किस देश का हिस्सा है? तो अलास्का जो है यूएसए का हिस्सा है। अगला प्रश्न, एंडीज पर्वत श्रेणी निम्न में से किस महाद्वीप में स्थित है? तो एंडीज पर्वत श्रेणी जो है दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। अगला प्रश्न, आल्प्स पर्वत निम्न में से किस देश का, आल्प्स पर्वत श्रेणी निम्न में से किस देश का हिस्सा नहीं है? तो आल्प्स पर्वत श्रेणी जो है इन देशों में से किसका हिस्सा नहीं है? तो सही आंसर इसका है इंग्लैंड। अगला प्रश्न देखते हैं, मैक्सिको देश स्थित है, मैक्सिको देश स्थित है, मैक्सिको किस महाद्वीप में स्थित है एक तरह से? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है मैक्सिको जो है नॉर्थ अमेरिका का कंट्री है। अगला प्रश्न, दक्षिण एशिया के निम्न देशों में से क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा सबसे छोटा है? तो मालदीव सबसे छोटा है। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी भूमध्य सागर को, सॉरी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है, दो बार काटती है या दो बार पार करती है? सही आंसर है जैरे या जायरे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित युग्मों देश राजधानी में कौन सुमेलित नहीं है? तो ब्राजील की ब्राजीलिया सही है, और ट्यूनीसिया की ट्यूनिसी है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है option number D, Morocco Marrakesh. अगला प्रश्न, निम्नलिखित अफ्रीकी देशों में किसकी राजधानी अबुजा है? तो अबुजा जो है, अबुजा जो राजधानी है, अबुजा राजधानी है नाइजीरिया की। अगला प्रश्न, नाइजर और नाइजीरिया में कंफ्यूज नहीं होना है। निम्नलिखित देशों में से कौन सा ग्रेट ब्रिटेन में सम्मिलित नहीं है? कौन सा देश है जो ग्रेट ब्रिटेन में सम्मिलित नहीं है? तो ग्रेट ब्रिटेन में इंग्लैंड है, स्कॉटलैंड है, वेल्स है, उत्तरी आयरलैंड नहीं है। उत्तरी आयरलैंड को हटाकर ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन कहते हैं। अगला प्रश्न, दक्षिण अफ्रीका में सोने की खदानें निम्न में से किसके समीप हैं? ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, जोहान्सबर्ग आंसर है इसका। अगला प्रश्न है, निम्न नदियों में से किस नदी को चीन का शोक? तो चीन का शोक वांगो रिवर होगी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी श्रीवर्धनेपुरा है? श्री जयवर्धनेपुरा, तो ये श्रीलंका की राजधानी है। कोलंबो थी, कोलंबो अब नई राजधानी जो है श्री जयवर्धनेपुरा।
अमेरिका के किस प्रांत में सिलिका घाटी स्थित है? अमेरिका का कौन सा प्रांत है जिसमें सिलिका घाटी? तो सिलिकॉन वैली फेमस है, कैलिफोर्निया। अगला प्रश्न, कालाहारी मरुस्थल में कौन सी जनजाति निवास करती है? तो काला कालाहारी जो मरुस्थल है अफ्रीका का, उसमें बुशमैन जनजाति निवास करती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? Finland, Helsinki, Bolivia, La Paz, Ukraine Kyiv, Ethiopia. Ukraine की राजधानी तो सभी को याद ही होगी, यूक्रेन की कीव है, बोलीविया की लापाज है, फिनलैंड की हेलसिंकी है, इथोपिया इथोपिया की लुसाका नहीं है, लुसाका जो है लुसाका राजधानी है जाम्बिया की। तो सही उत्तर हो गया ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न, सीर और आमू नदियाँ गिरती हैं, तो सीर और आमू नदियाँ जो है अरल सागर में गिरती हैं। तो ये थे वर्ल्ड geography के महत्वपूर्ण प्रश्न जो ukpsc की भर्ती परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं। तो अब हमने तीनों कवर कर लिए हैं। उत्तराखंड geography पे सेपरेट वीडियो है, इंडियन geography पे सेपरेट वीडियो हो गया और ये वर्ल्ड geography का सेपरेट वीडियो हो गया। तो पूरी geography के कंप्लीट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन तीन वीडियोज़ में कवर हो गए हैं। और आने वाला नेक्स्ट नेक्स्ट जो लेक्चर है वो आप किस सब्जेक्ट पे चाहते हैं, किस सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो रह गए हैं, जैसे एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी एक सेक्शन रह गया है और इसके अलावा और भी सेक्शन कुछ हैं, तो आप किस पे पहले चाहते हैं वीडियो, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और बाकी जुड़े रहिए हमसे, आपको और बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करवाएंगे। और जिन लोगों ने भी अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं है नहीं किया है, ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों तक वीडियो को पहुंचाएं ताकि उनको भी फ़ायदा हो सके। लाइक शेयर ज़रूर करें। तो thanks a lot for listening, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।